Hey everyone, dear YouTube family, welcome back once again to all of you in our YouTube channel Learning with Mehak. आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस YouTube channel में, जहां पर हम JKBOPEE की डिफरेंट अपडेट्स को डिस्कस करते हैं। वैसे ही यहाँ सब्जेक्ट में आपको देखने को मिल रहा है कि रैंक वाइज प्रोविजनल जो रिवाइज्ड लिस्ट है GNM lateral entry candidates की, उसको रिवाइज कर दिया गया है along with their counselling schedule, जिसमें आप सभी बहुत सारे कैंडिडेट्स की क्वेरीज भी आ रही थी कंटिन्यूसली कि मैम पूरा एक साल हो गया वेस्ट हमारा, कि अभी तक हमारी लिस्ट नहीं आई, कोई अपडेट उसके बारे में है या नहीं। अभी जितने भी GNM MRT courses हैं उनकी लिस्ट नहीं आई है, वो भी बहुत ही जल्दी कुछ दिनों के बाद ही रिलीज कर दी जाएगी। अभी ये जो लिस्ट आई है ये सिर्फ उन कैंडिडेट्स के लिए है जो GNM lateral entry के कैंडिडेट्स है। यहाँ पर कुछ बेसिक सी डिटेल्स है कि डिफरेंट नोटिफिकेशंस निकाली गई बोपी की तरफ से डिफरेंट डेट्स पर। उसके बाद आपकी एक लिस्ट भी आई प्रोविजनल लिस्ट, जहां पर कुछ बच्चों के डॉक्यूमेंट्स भी डेफिशिएंट थे, उनको भी ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर तक का टाइम दिया गया ताकि वो अपने जो भी डेफिशिएंट डॉक्यूमेंट्स है उनको सबमिट कर सके। और जितने भी बच्चों ने यहाँ पर जो डेफिशिएंसीज थी अपनी डेफिशिएंसीज को सबमिट किया और उन सभी डेफिशिएंट डॉक्यूमेंट्स को रिव्यू करने के बाद, देखने के बाद फाइनली जो रिवाइज्ड प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है GNM लेटरल एंट्री कैंडिडेट्स की, उसे बोपी ने रिलीज कर दिया गया है। यहाँ पर ऐसे भी बच्चे हैं जिन्होंने जो भी डेफिशिएंट फॉर्मेलिटीज थी, डॉक्यूमेंट्स उनके थे, वो सबमिट नहीं किए गए और उनकी अपने रिस्क एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज की वजह से उनकी कैंडिडेचर को रिजेक्ट कर दिया गया है और उनके नाम एनेक्जर बी में देखने को आपको मिलेंगे। एनेक्जर ए में उन सभी बच्चों के नाम है जो सिलेक्ट हुए हैं, जहां पर उनकी परसेंटेज और उनकी रैंक भी बताई हुई है। यहाँ पर आपका काउंसलिंग स्केड्यूल भी बना है, जहां पर सबसे पहले आप देख सकते हैं सेवन ऑफ दिसंबर तक फर्स्ट डे होगा काउंसलिंग का, जहां पर रैंक वन से लेकर रैंक सिक्स हंड्रेड तक के कैंडिडेट्स को जाना है। इसमें सभी कैंडिडेट्स को जाना है, यहाँ पर चाहे ओपन मेरिट कैटेगरी के कैंडिडेट्स हो, डिफरेंट कैटेगरीज जो आती है RB category, S C, S T, यहाँ जितनी भी बाकी कैटेगरी के कैंडिडेट्स है सभी को जाना है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि ओपन मेरिट को जाना है, कैटेगरीज को डिफरेंट डेट से नहीं। एट ऑफ दिसंबर को फिर सिक्स हंड्रेड वन से लेकर फोर्टीन हंड्रेड तक के कैंडिडेट्स को पार्टिसिपेट करना है और नाइन ऑफ दिसंबर फिर फोर्टीन हंड्रेड वन से लेकर ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड थर्टी तक के कैंडिडेट्स को पार्टिसिपेट करना है। इसके साथ आपको ये चीज समझ में आती है कि जो एनेक्जर ए में टोटल नेम्स है वो ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड थर्टी कैंडिडेट्स है जिनको सिलेक्ट किया गया है अभी के लिए काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए, जहां पर थ्री डेज सिलेक्ट हुए हैं फॉर the counselling. उसके बाद जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं जिनको एडवाइस किया गया है कि आप जब बोपी ऑफिस जम्मू में रिपोर्ट करेंगे या श्रीनगर में, आप एट थर्टी एम से लेकर टेन ए एम के बीच में करेंगे रजिस्ट्रेशन, अटेंडेंस या फिर बाकी वहां पर जो भी रिलेटेड टू काउंसलिंग फॉर्मेलिटीज होगी उनको फुलफिल करने के लिए। जो भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने वाले कैंडिडेट्स हैं उनको बताया जाता है कि आप अपने साथ अपने सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी लेकर आएंगे, जिसमें चाहे आपकी डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो या फिर आपकी अगर कोई कैटेगरी सर्टिफिकेट है, F M P H W, M M P H W की मार्क्स कार्ड्स, उसके बाद डी ओ बी के लिए आप लेकर जाएंगे टेंथ का डिप्लोमा, ये सभी आपको काउंसलिंग के दिन वहां पर प्रेजेंट करने हैं। सीट मैट्रिक्स आपका इवनिंग में ही सिक्स ऑफ दिसंबर को रिलीज कर दिया जाएगा, जहां पर आपको सीट्स बताई जाएगी डिफरेंट कॉलेज में। उसके हिसाब से आप सीट मैट्रिक्स को अच्छे से चेक करने के बाद आप अपने कॉलेज को भी चूज कर सकते हैं कि आपके अकॉर्डिंगली कौन सा कॉलेज कितनी सीट्स है वहाँ पर और आपके लिए क्या प्रेफरेंस बेस्ट रहनी चाहिए, तो वो चीज़ आप सिक्स ऑफ दिसंबर को इवनिंग में चेक कर सकते हैं। ये सभी नेम्स है जहाँ पर एप्लीकेशन नंबर के साथ फिर नेम दिया है, उसके बाद ये जीएनएम लेटरल एंट्री के सभी कैंडिडेट्स हैं, उनका स्कोर दिया है, प्लस उनकी कैटेगरी के वो किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। आफ्टर डेट यहाँ पर उनकी रैंक है। जैसा कि हमने पहले ही देखा टोटल 2630 कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए। और एनेक्सर बी में भी कुछ कैंडिडेट्स है बहुत सारे नंबर में जिन्होंने अपने डिफिशिएंट डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं किए और उनके कैंडिडेचर को कैंसिल कर दिया गया है, रिजेक्ट कर दिया गया है, क्योंकि उन्होंने अपने डिफिशिएंट डॉक्यूमेंट्स जो भी उनको ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर तक का टाइम दिया था उस टाइम डेट में सबमिट नहीं किया। आप इस प्रोविजनल लिस्ट को ऑफिशियल वेबसाइट पर डाउनलोड कर सकते हैं, प्लस मैं इसको अपने कम्युनिटी टैब पर भी शेयर कर दूंगी, वहां पर डाउनलोड करके आप सभी यहाँ पर अपना नेम चेक कर सकते हैं, अपनी स्कोर और रैंक, जिससे आपको पता चलेगा कि आपकी काउंसलिंग कौन से डे पर है। और सभी डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल में आपको साथ लेकर जाने हैं, वहां पर वो वेरीफाई करवाने हैं, प्रेजेंट करने हैं काउंसलिंग में, चाहे आपकी काउंसलिंग जम्मू में है या फिर श्रीनगर। उन सभी बच्चों के लिए जिन्हें श्रीनगर क्लोज पड़ता है वो श्रीनगर में जाएंगे, श्रीनगर बोपी ऑफिस, और वो सभी कैंडिडेट्स जिन्हें जम्मू क्लोज पड़ता है वो जम्मू बोपी ऑफिस में अपनी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर है कि अगर कोई बच्चा काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करता, जो भी उसका डेट डे है जहाँ पर उसको जाना है, जिस दिन में उसकी रैंक आती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं, वो सेकेंड डे में भी जाकर काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकता है। लेकिन उसके लिए कंडीशन ये रहेगी कि जो उसकी खुद की डे और डेट में काउंसलिंग होनी थी वहां पर जो सीट उसको मिल सकती थी उसके लिए वो क्लेम नहीं कर सकता है। जो भी सीट अवेलेबल होगी वही सीट उसको दी जाएगी, उसके अकॉर्डिंग उसे सीट नहीं दी जाएगी। I really hope कि इस नोटिफिकेशन में जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सभी आप लोगों को अच्छे से समझ में आए होंगे। फर्दर कहीं पर भी कोई क्वेरी कंफ्यूजन आती है, feel free to ask me in the comment section. इस वीडियो में इतना ही। रियली होप आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। And guys please do like the video, share it to your friends and colleagues as well, and become a part of our family by subscribing to our channel. Thank you so much. Take care and God bless you all.